हेलो स्टूडेंट्स, आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो हरियाणा सिविल सर्विसेज question bank है। स्टूडेंट्स ने जो पूछा था कि सर क्वेश्चन बैंक में क्या-क्या मिलेगा, किस तरह से क्वेश्चन बैंक होगा, वो सारी चीजें यहाँ पर बताएंगे। और ये प्रीलिम्स में HCS prelims के लिए स्पेशल किस तरह से है, कैसे आपको बेनिफिट मिलेगा, एक कदम सफलता की ओर। अब इसका मतलब क्या है, अब देखिए यहाँ पर कुछ स्टूडेंट्स ने हरियाणा सिविल सर्विसेज के लिए जो पहले टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई थी वो इनरोल हो गए हैं। अब स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर वो टेस्ट सीरीज तो हम लोगों ने कर ली, या तो आप और क्वेश्चन जो है और एक टेस्ट सीरीज लॉन्च करो, वो हम वो भी परचेज कर लेंगे। तो टेस्ट सीरीज कुछ स्टूडेंट्स कह रहे हैं और कुछ कह रहे हैं कि सर हमें कुछ क्वेश्चंस प्रोवाइड करवा दो। तो हमने जो है जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि सर हमें क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करवा दो, हमने जो है क्वेश्चन बैंक परचेज कर लेंगे आपसे ताकि हम ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कर लें। अब क्वेश्चन बैंक के अंदर है क्या चीजें, और कुछ स्टूडेंट्स कहते हैं कि सर आप ये छोटी-छोटी वीडियोस में सारी इन्फॉर्मेशन दे देते हो, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि सर इससे आपका भी टाइम सेव होता है और हमारा भी टाइम सेव होता है। तो बिल्कुल मुझे भी ये सही लगा कि हाँ क्वेश्चन बैंक की जितनी भी जानकारी है मैं इस वीडियो में आपको मैं दे दूंगा। उसके बाद आपको लगे कि हाँ ये क्वेश्चन बैंक हमारे लिए बेनिफिशियल है तो आप लोग परचेज कर सकते हैं। सबसे पहला यहाँ बेनिफिट यहाँ क्या है, बाइलिंगुअल है, हिंदी और इंग्लिश मीडियम। जैसे कि आपके पेपर में क्वेश्चन आते हैं, एक साइड हिंदी में लिखे होते हैं और एक साइड इंग्लिश में लिखे होते हैं, सेम क्वेश्चंस रहेंगे। प्रीलिम्स के लिए है ये बिल्कुल। आपको अगर ये क्वेश्चन बैंक परचेज करना हो तो आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके लिख सकते हैं कि sir I need question bank, तो उसके बाद आपको सारा जो है प्रोसीजर बता दिया जाएगा। क्वेश्चन बैंक के अंदर क्वालिटीज क्या क्या है या फिर इसके अंदर स्पेसिफिकेशन क्या है, देखिए इसमें आपको चैप्टर वाइज जो है सारे जो है सब्जेक्ट के चैप्टर वाइज एमसीक्यूज मिलेंगे। ये आपकी तैयारी में कैसे हेल्प करेगा वो भी देख लीजिए। जैसे कि आपकी पॉलिटी है, पॉलिटी में टोटल जो है 36 चैप्टर्स हैं, जो मेन मेन चैप्टर्स हैं 36 चैप्टर्स हैं, वो मेन 36 चैप्टर्स का जो आपको है चैप्टर वाइज एमसीक्यूज दिए हैं। पहले आप चैप्टर पढ़ो, उसके बाद उसके सारे एमसीक्यूज, उससे रिलेटेड सारे एमसीक्यूज कर लो, आपको पता चल जाएगा कि इस चैप्टर से किस तरह से क्वेश्चंस बन सकते हैं। या कोई क्वेश्चन जैसे आपने चैप्टर पढ़ लिया, फिर आप देखेंगे कि मान लो एक चैप्टर आपने पढ़ा, जैसे पहला चैप्टर पढ़ लिया, कोई भी एक चैप्टर है आपने पढ़ लिया, उससे रिलेटेड आपके वहां 50 क्वेश्चन दे रखे थे। आप देखोगे कि चैप्टर पढ़ने के बाद आप 30 ही क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, 20 क्वेश्चन ऐसे हैं जो चैप्टर में दिए तो हुए हैं लेकिन उनका आंसर नहीं आप दे पा रहे हो, क्योंकि लॉजिकल थिंकिंग नहीं है कि हाँ इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता था। तो वो थिंकिंग जनरेट करने के लिए आपको जो है प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस के लिए ये जो है क्वेश्चन सीरीज है, जो ये आपका क्वेश्चन बैंक है, ये बहुत ज्यादा बेनिफिशियल रहेगा। इसमें आपको हिस्ट्री, जिसमें कि एंशिएंट, मेडिवल, मॉडर्न, ये तीनों हिस्ट्री के जो है मिलेंगे क्वेश्चंस, अलग-अलग चैप्टर वाइज मिलेंगे। पॉलिटी, इकोनॉमी, जियोग्राफी में इंडियन जियोग्राफी अलग है, वर्ल्ड जियोग्राफी अलग प्रोवाइड की जाएगी। एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी आपको अलग से दिया जाएगा। साइंस के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और यहाँ पर डे टू डे साइंस भी है कि जो क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं कि हाँ डे टू डे साइंस के अंदर भी कुछ क्वेश्चंस होते हैं वो जनरल होते हैं, वो फिजिक्स केमिस्ट्री में हालाँकि कवर वही होते हैं लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, इसलिए वो भी क्वेश्चंस आपको यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएँगे। तो ये सारे तरह के क्वेश्चंस कुल अठारह हजार क्वेश्चंस हैं, जो यहाँ पर एक रफ आइडिया है अठारह हजार है, ये उन्नीस हजार भी हो सकते हैं क्वेश्चन। तो इतने क्वेश्चंस हैं, आप डेली प्रैक्टिस करें। अगर आप डेली 300 क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो आसानी से हो सकता है। 300 क्वेश्चंस का क्या मतलब है, छह चैप्टर डेली पढ़ने हैं, भाई छह चैप्टर आराम से पढ़ सकते हो। एग्जाम तो है नहीं, क्वेश्चन पढ़ो, अगर आता है तो ठीक है, नहीं आता तो उसका आंसर चेक कर लो। तो 300 क्वेश्चन आप लोग दो घंटे में कर सकते हैं, टू आवर्स में आप लोग 300 क्वेश्चन आराम से कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि एक एग्जाम में होता है कि सोच सोच के करना होता है, तभी आपको दो घंटे दिए जाते हैं। यहाँ पर जो है 300 क्वेश्चन आप दो से तीन घंटे में आराम से कर सकते हैं, डेली छह चैप्टर आप लोग जो है कंप्लीट कर पाएँगे। तो अगर आप लोग प्रीलिम्स के लिए खुद को तैयार करना चाहते हैं, बाकी स्टूडेंट्स से अलग बनना चाहते हैं कि ठीक है आपका क्लियर हो जाए, तो आपको ये जो है ज्वाइन करना पड़ेगा, ये आपकी जरूरत है। हाँ, अगर नहीं करना चाहते तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी को फोर्स नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप लास्ट टाइम एक या दो नंबर से रह गए थे, या कोई पाँच नंबर से रह गया था, कोई स्टूडेंट्स आठ नंबर से रह गया था, भाई पहले तो चेक करो भी आठ नंबर से क्यों रहे, नेगेटिव मार्किंग की वजह से या फिर अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए। तो भाई जो नेगेटिव मार्किंग की वजह से रहे थे उनको तो जो है ये प्रैक्टिस सेट या जो क्वेश्चन बैंक है जरूर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि इससे आपके क्वेश्चन नेगेटिव कम होंगे, और नेगेटिव कम होंगे तो आपको जो है आपके मार्क्स, वैसे ही स्टूडेंट्स, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके अच्छे खासे मार्क्स बन रहे हैं, लेकिन नेगेटिव होने की वजह से उनके जो है काफी नंबर कम हो गए और वो प्रीलिम्स की कट ऑफ से बाहर हो गए। तो अगर चाहते हैं कि आपके साथ इस बार ऐसा ना हो तो ये प्रैक्टिस जरूर कीजिए। ये क्वेश्चन बैंक लेने के लिए आप लोग जो है हमारे साथ ये व्हाट्सअप नंबर है, इससे जुड़ सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, आपको जो है पता चल जाएगा सारी चीजें। और जिन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर रखी है वो टेस्ट सीरीज का भी फायदा ले सकते हैं। टेस्ट सीरीज के लिए भी आप लोग हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कोई डाउट हो तो पूछ सकते हैं। Thank you so much, take care, bye bye.